दोस्तों 20,000 पोस्ट पे भर्तियां निकाली गई है और यहाँ पे B A, B S C, B com वाले अप्लाई कर सकते हैं जिनका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुका है। रनिंग वाले नहीं चलने वाले, जिनका कंप्लीट हो गया वो लोग इसको फॉर्म को फिल कर सकते हैं। फॉर्म भरने में भी दोस्तों ज़्यादा चार्ज आपको नहीं लगने वाला। तो 20,000 दोस्तों पोस्ट पे वैकेंसीज है। चलिए मैं इसका आपको नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और आप देख सकते हैं कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जाम्स है। तो इसमें दोस्तों आपको जो फॉर्म भरना है 17 सितंबर से प्रारंभ हो चुके हैं और यहाँ पे 8 अक्टूबर 2022 इसकी लास्ट डेट रखी गई है। यहाँ पे आवेदन करने के लिए दोस्तों जो फॉर्म भरने की जो आपकी एग्ज़ाम रहेंगी यहाँ पे 8 अक्टूबर क्लोज हो जाएंगी। फॉर्म की जो फीस रहेंगी वो भी आपको 8 अक्टूबर तक पेड कर देना है। और इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे जो करेक्शन का विंडो रहेगा, अगर फॉर्म में कुछ गलती कर देते हैं तो 12 अक्टूबर से आपको समय दिया जाएगा 13 अक्टूबर तक, तो आप उसमें सुधार कर सकते हैं। और यहाँ पे आपकी जो एग्ज़ाम रहेंगी वो दिसंबर 2022 में आयोजित की जाएंगी। यहाँ पे न्यूनतम आयु सीमा की तो यहाँ पे 18 से 27 वर्ष वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, 20 से 30 साल वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, 18 से 30 वर्ष वाले भी और 18 से 32 वर्ष वाले। तो पोस्ट के हिसाब से दोस्तों यहाँ पे अलग-अलग यहाँ पे सेट किया गया है, तो वो लोग दोस्तों इसमें अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही यहाँ पे क्या आयु सीमा में छूट भी दी जाएंगी, जैसे कि एस सी एस टी को 5 वर्ष की मिलेंगी, ओ बी सी को 3 वर्ष की और पी डब्ल्यू को दोस्तों यहाँ पे 10 साल की छूट मिलने वाली है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पे लेवल भी काफ़ी आकर्षक है। आपको यहाँ पे सैंतालीस हज़ार छः सौ से आपको पन एक लाख इक्यावन हज़ार सौ रुपये दिया जाएगा असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर को, और अकाउंट ऑफिसर के सहायक को यहाँ पे इतनी सैलरी दी जाएंगी। इसके बाद यहाँ पे पे लेवल से साथ में यहाँ पे दिए जाएंगे, जिसमें सेक्शन ऑफिसर के यहाँ पे सहायक की भर्ती की जाने वाली है। तो यह सब सहायक की रहेंगी। फिर इनकम टैक्स में भी दोस्तों आपकी भर्ती होने वाली है इसमें। साथ ही यहाँ पे assistant information officer, sub inspector, inspector, inspector की पोस्ट है। इसके बाद आएगा पे लेवल छः, पैंतीस हज़ार चार सौ से लेके यहाँ पे आपको एक लाख बारह हज़ार चार सौ मिलेंगे। तो सहायकों को इसके बाद है यहाँ पे डिविजनल अकाउंटेंट की भर्ती, सब इंस्पेक्टर, जूनियर और यहाँ पे सांख्यिकी विभाग में भर्ती की जाएंगी। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे है पे लेवल पाँच, उनतीस हज़ार दो सौ से बयानवे हज़ार तीन सौ सैलरी दी जाएंगी। ऑडिटर की यहाँ पे भर्ती रहेंगी। इसके बाद अकाउंटेंट की भर्ती भी इसमें कर दी जाएंगी। सबसे अच्छी वैकेंसी यहाँ पे है पे लेवल चार, पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेके इक्यासी हज़ार सौ रुपये प्रति माह को दिया जाएगा। इसमें आपकी पोस्टल असिस्टेंट, सॉर्टिंग असिस्टेंट की भर्ती की जाएंगी डाक विभाग में। और आपका दोस्तों यहाँ पे senior secretary assistant, upper division clerk, tax assistant, upper division clerk की भर्ती की जाएंगी। तो यहाँ पे सभी पोस्ट की मिला के दोस्तों 20,000 यहाँ पे पदों पर भर्ती होने वाली है। और ये ऑफिशियल अपडेट है दोस्तों एसएससी की तरफ से। इसमें आपके आवेदन शुल्क की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे आपको हंड्रेड रुपीज़ लग रही है। और जो एस सी एस टी के हैं उनको यहाँ पे कोई शुल्क नहीं लगेगा, जीरो बैल इसमें आवेदन कर सकते हैं। और जो महिला है सभी कास्ट की, सभी कैटेगरी की, वो लोग भी निःशुल्क इसमें आवेदन कर सकती है। और यहाँ पेमेंट आप भीम यूपीआई, नेट बैंकिंग या अगर आपके पास गूगल पे है, फ़ोन पे है, क्रेडिट कार्ड है, डेबिट कार्ड है, रुपे कार्ड है, मास्टर कार्ड है, मास्टर कार्ड, वीज़ा कार्ड, जिससे भी आपको पेमेंट करना है बिल्कुल ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। ये वेबसाइट ऑनलाइन पेमेंट एक्सेप्ट कर लेती है।
लेकिन अगर आप फॉर्म में दोस्तों कुछ गलती कर बैठते हैं और आपको सुधारना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको उसमें फर्स्ट टाइम अगर करेक्शन करते हैं तो दो सौ रुपये लगेगा। अगर दोबारा से फिर आपको करेक्शन करना रहेगा तो दोस्तों उसमें फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपको लगेंगी। तो इतना चार्ज दोस्तों आपको यहाँ पे लग सकता है यहाँ पे इसको करेक्शन करने में, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। एग्ज़ाम सेंटर्स की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे भोपाल, ग्वालियर, इंदौर, जबलपुर, सतना, उज्जैन, बिलासपुर, रायपुर, दुर्ग, भिलाई में जाके दोस्तों आप मध्य प्रदेश वाले अप्लाई मतलब यहाँ पे एग्ज़ाम दे सकते हैं। इसकी परीक्षा में दोस्तों आपका यहाँ पे जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग से प्रश्न आएंगे, जिसमें 25 प्रश्न रहेंगे, 50 अंकों के रहेंगे। जनरल अवेयरनेस फिर वही भी 25 प्रश्न रहेंगे, 50 अंक रहेंगे इसमें। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के दोस्तों प्रश्न आएंगे, 25 प्रश्न रहेंगे, 50 अंक आपको यहाँ पे दिए जाएंगे। फिर है इंग्लिश से भी दोस्तों आपको यहाँ पे 25 प्रश्न आएंगे और 50 अंक का यहाँ पे दोस्तों रहेगा। एक घंटे का दोस्तों आपको समय दिया जाएगा और इसे निकाल लेना है। जो लोग इसको निकाल लेंगे वो लोग यहाँ पे सेकंड पेपर में आ जाएंगे। और यहाँ पे दोस्तों थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है आपके लिए, मैथमेटिकल रीजनिंग रहेंगी यहाँ पे, इंग्लिश लैंग्वेज और general awareness, computer knowledge, data entry speed आपकी सब चेक की जाएगी। उसके बाद दोस्तों आपका यहाँ पे सिलेक्शन किया जाएगा।